रेलवे को सुचारू रूप से चलाने के लिए फील्ड में एक बहुत मजबूत कैडर है करीब 80,000 के आसपास सुपरवाइजर्स, जूनियर इंजिनियर्स, CTI's एक ऐसा पूरा बड़ा कैडर है जो की हमारी रीड की हड़ी है, हमारे लिए सबसे मजबूत जो ग्रास रूट्स पे काम करने वाले टेकनिकल, नॉन टेकनिकल, हर एक तरह की जो बड़ी फंक्शनालिटीज हैं उन सब को करने वाले ये कैडर है इस कैडर में एक लंबे समय से बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी स्टैगनेशन की एक पर्टिकुलर लेवल पे पहुंचने के बाद में उनके पास और कोई प्रमोशन की एविन्यूज नहीं थी और आजकल जिस तरह से कौलिफाइड लोग आते हैं हमारे पास वो कुछ समय के बाद में अगर प्रमोशन की ऑपरचुनिटीज नहीं मिले तो एक फ्रस्ट्रेशन एक तरीके से डिजोनेंस सा हो रहा था तो उस पॉइंट को टेक अप किया गया और मैं धन्यवार देना चाहूंगा माने प्रदानमंत्री श्री नरेंदर मोदी जी को और माने वित्मंत्री श्रीमती निर्मला सितरमन जी को उन्होंने दोनोंने एक बहुत ही हुमेन अप्रोच लेके और बहुत ही रैशनल अप्रोच लेके ये कई वर्षों पुरानी जो प्राबलम थी उसको सॉल्व किया कैसे सॉल्व किया कि जो लोग सुपरवाइजर कैडर में थे उन सब के लिए पे अप्ग्रेडेशन का एक नया स्कोप बनाया कैसे बनाया कि लेवल 6 तक जा सकते थे लेवल 6 तक जाने के बाद में केवल ग्रूप B में सेलेक्शन का प्रॉसेस रहता था तो सेलेक्शन का प्रॉसेस मुने बहुत ही कम लोगों को आपरचुनिटी मिल पाती थी पे अप्क्रेडेशन से करीब करीब जितने भी हमारे ये 80,000 के आसपास और जिस तरह का अनुमान है उसमें बहुत सारे लोग 9 तक भी पहुंचेंगे याने ग्रूप A के आफिसर के समकाश भी पहुंचेंगे याने सुपरवाइजरी स्टाफ किस तरह से ग्रूप A के आफिसर तक पहुnes सके ऐसी विवस्था अप्रूव हुई है बहुत ही खुशी की बात है और फील्ड में इसकी मैं जहां पर भी फील्ड में जाता था हर जगे मुझे सुपर्वाइजरी स्टाफ मिलते थे और सब कहते थे कि इतना बड़ा ट्रांस्फॉर्मेशन डिल्वे में करना है कुछ हमारा ज इसमें ध्यान दिया और ध्यान देके इस बहुत पुरानी प्रॉब्लम को सॉल्व किया यह जानकर यह आज आज आप सब के सामने रखनी थी और फील्ड के ऑफिसर्स सारे जनल मैनेजर्स डियारेंस आज उपस्तित है इसमें कॉल में मैं आप सब को भी निविदन करूंग तो आल दी जनल मैनेजर्स डियारेंस आप भी अपने अपने स्टाफ में अपने फील्ड में अपने एरिया में मीटिंग लीजे और सब को बताईए क्योंकि यह बहुत ही पुरानी डिमांड ती जिस डिमांड को आज फुल्फिल किया गया है इससे आपके काम में भी एक ज कुछी दोरेगी